हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन्थ सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे TV18 Broadcast के बारे में। देखिए, चालीस रुपए के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। दस परसेंट की एक बहुत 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 बड़ी आज के दिन में यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि TV18 Broadcast के शेयर में खरीदारी के मौके बनते हैं कि नहीं और जिन लोगों ने खरीदारी करके रखी है उनको क्या करना चाहिए। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बात करते हैं TV18 Broadcast की। चालीस रुपए का शेयर है और अगर आप मेरी चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो अभी हाल फिलहाल में ही मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था TV18 के ऊपर। उसके साथ साथ मैंने Network18 के ऊपर भी, भी वीडियो बनाया था, दोनों को कंबाइन ही मैंने किया था। आप देखिए फोर्टी सेवन रुपीज़ का शेयर Network18 का था, तब मैंने वीडियो बनाया था चौबीस अगस्त को, और आज Network18 का शेयर फिफ्टी फोर रुपीज़ पर है, मतलब बीस दिन के अंदर बढ़िया रफ्तार पकड़ी है। और TV18 की भी अगर हम बात करें तो TV18 का शेयर भी तकरीबन चौंतीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था चौबीस अगस्त को। तो चौंतीस रुपए का शेयर चालीस पे आ चुका है और तकरीबन पैंतालीस पचास का शेयर पचपन के करीब पहुंच चुका है Network18 का। दोनों ही शेयर्स में बड़ी रफ्तार हमें देखने को मिली है और उस रफ्तार की वजह क्या है उसके बारे में भी बातचीत करेंगे, लेकिन मेनली फोकस रहेगा यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ TV18 Broadcast के ऊपर। चालीस रुपए का शेयर है, पिछले एक महीने में देखा जाए तो एक महीने में साढ़े छः परसेंट का ग्रोथ है, कम लग रहा है क्योंकि देखिए गिरावट भी तो आई थी, तैंतीस रुपए तक पहुंचा था ये, बढ़िया रफ्तार आई। और मैंने हमेशा कहा है कि जब भी TV18 में गिरावट आएगी खरीदारी के मौके यहाँ पर बनेंगे, क्योंकि हर बार टूटा है बाउंस बैक आया है, टूटा है बाउंस बैक आया है, और अब तो भयंकर गिरावट थी तो भैया बाउंस बैक आना ज़रूरी था और वो आ भी चुका है। देखिए TV18 Broadcast देखा जाए तो इनके अंडर में क्या क्या आता है। जो CNBC TV आवाज़, जो आ, जो CNBC आवाज़ आप जो बिजनेस चैनल जो आप देखते हो स्टॉक ट्रेड वगैरह के लिए, जिसकी टीआरपी भी भैया ज़्यादा ही रहती है। और अभी देखिए बिजनेस चैनल्स जो है अब तक वो उतनी ज़्यादा फोकस में थे नहीं, क्योंकि इंडिया में जो क्या था कि भैया आप इससे पहले स्टॉक मार्केट्स में इन्वेस्ट करने वाले लोग कम थे। अभी स्टॉक मार्केट्स में इन्वेस्ट करने के पिछले दो सालों में भैया भीड़ मची हुई है और ऐसे में लोग इन चैनल्स को ज़्यादा देखते हैं। और इतना ही नहीं, अब अगर आप देखोगे तो कोई भी नई कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्ट होती है तो आपको उनके एड्स चलते हुए देखने को मिल जाते हैं। पुरानी कंपनी जो ऑलरेडी लिस्टेड है वो भैया बिजनेस चैनल्स को एड्स देना ज़्यादा पसंद करती है, क्योंकि जाहिर सी बात है वहाँ पर लोग देखते हैं, एड्स को देखते हैं और कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव माइंडसेट बनता है लोगों का स्टॉक में खरीदारी का। तो कंपनियां भी इस चीज़ को समझने लगी है अब।
तो जो एड्स वगैरह जो होती है कंपनी की आईपीओ को लेकर हो या कंपनी क्या काम कर रही है उसको लेकर हो, तो आपको इन यहाँ पर ऐड देखने को मिलेगी। इनके जो पोर्टल्स हैं मनी कंट्रोल जो हम देखते हैं हमेशा, तो ये भी इन्हीं का पोर्टल है। मनी कंट्रोल के अगर हम देखें तो इन्हीं का पोर्टल है। इसके अलावा कंपनी और कई सारी जगहों पे काम करती है। हालांकि नेटवर्क 18 भी देखें तो नेटवर्क 18 और TV18 दोनों को मिला के भैया इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ है। मतलब देखा जाए तो न्यूज़ चैनल्स है, ठीक है, न्यूज़ 18 की कई सारी चैनल्स है। उसके अलावा म्यूज़िक की चैनल भैया कई सारी आपको देखने को मिल जाएंगी। इनकी हिस्ट्री TV18 इनकी देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा इनके वेबसाइट्स वगैरह कई ज़्यादा देखने को मिलेंगे। बुक माई शो जहाँ से हम भैया मूवी के लिए टिकट बुक करते हैं वो भी इन्हीं का देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा फिल्मों को प्रोड्यूस करना वाईकॉम 18 इन्हीं का है। सीरियल्स वगैरह कलर्स जो हम देखते हैं, कलर्स चैनल अलग अलग रीजनल लैंग्वेज में है, इन्हीं का है। तो कई सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। और अब तो भैया लॉकडाउन भी धीरे धीरे खुल चुका है, फिल्में बनना शुरू हो चुकी है, थिएटर्स भी बहुत जल्दी फुल फ्लेज में आपको नज़र आएंगे। तो जाहिर सी बात है जो जो इनका इन, इनका जो एंटरटेनमेंट वाला सेगमेंट है वो कहीं ना कहीं तेज़ी पकड़ सकता है। और दूसरी मैं खास करके नेटवर्क TV18 की अगर मैं बात करूं तो आपको TV18 अगर आप चला के देख लो, खास करके ट्रेडिंग आवर्स में अगर आप चला के देख लो, तो आपको एड्स जो देखने के मिलेगी उसको एक बार आप ध्यान से देखना, कई सारी एड्स मिल रही है। और रेवेन्यू भैया इन्हीं से सबसे ज़्यादा आता भी है, इस बात में भी कोई शक नहीं है। यहाँ पर अगर हम देखें TV18 का तो मिड कैप शेयर है, 6,650 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। एनएसई में देखें तो 2.5 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका वॉल्यूम ट्रेड नज़र आ रहा है। देखिए वॉल्यूम्स बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आए हैं। प्रमोटर के पास 60% की होल्डिंग है। और देखिए दोनों कंपनी फोकस में है, उसकी एक वजह भी ये है कि दोनों ही कंपनी का जो प्रभुत्व है वो मुकेश अंबानी के पास है। मुकेश अंबानी की कंपनी है, सबसे ज़्यादा होल्डिंग उन्हीं के पास है। 12.25% की होल्डिंग एफआईएस के पास है, 0.82% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड यहाँ पर ओन करके बैठी है। गवर्नमेंट पेंशन फंड ग्लोबल्स उनके पास भी भैया 3.27% की होल्डिंग है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर होल्डिंग 20% से भी ज़्यादा की है। TV18 Broadcast देखा जाए तो according to money control user 74% लोग खरीदने की बात कर रहे हैं, 26% लोग बेचने की बात कर रहे हैं यहाँ पर। इतना ही नहीं, रेवेन्यू में भी देखेंगे तो भैया पिछले 3 सालों में बढ़िया उछाल है। जहां पहले 1000-1500 करोड़ के रेवेन्यू थे वो 5000 करोड़ तक पहुंच चुके हैं। प्रॉफिट्स अगर हम देखें तो जहां पहले 2 सालों मतलब सत्रह अठारह में कंपनी लॉस में थी, लेकिन अभी 175 करोड़, 375 करोड़, 685 करोड़। अब देख रहे हो किस गति से प्रॉफिट बढ़ रहे हैं, और इस गति से प्रॉफिट बढ़ेंगे आने वाले समय में, बढ़ेंगे यहाँ पर।
यहाँ पर अगर हम देखें तो तेरह का इसका पीई रेशियो देखने को मिल रहा है, जो कि कम है। खरीदने का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। हालांकि कोई भी बड़ा एनालिस्ट यहाँ पर अपनी रेटिंग नहीं दे रहा है। देखिए TV18 की मैं अगर बात करने जाऊँ तो डेफिनेटली मुझे शेयर पसंद आता है ये, और जो लेवल है अभी जो चालीस रुपये के आसपास का लेवल है, अगर हम उसको एक बार देखें तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी इस लेवल के आसपास है। इससे पहले thirty nine point sixty five rupees तक पहुंचने के बाद शेयर टूट के बिखरा था, फिर तेज़ी आई, फिर टूटा, फिर अभी उसी लेवल के आसपास। अगर इसको तोड़ दे, इसको अगर तोड़ देता है चालीस रुपये से ऊपर निकल जाएगा ये शेयर, तो आपको पचास रुपये तक के भी लक्ष्य देखने को मिलेंगे। लेकिन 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 अगेन मैं कह दूं यहाँ पर वहां तक पहुंचने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी जो दोबारा इसको चालीस रुपये तक भी लेके जाएगी, तो इस चीज़ को यहाँ पर याद रखेगा। कंपनी अच्छी है, इस बात में कोई शक नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी करना सही रहेगा कि नहीं, उसके लिए अभी के लिए मैं कहूँगा कि शॉर्ट टर्म का यहाँ पर गेम खेलना चाहिए। लॉन्ग टर्म का भी खेल सकते हैं, क्योंकि देखिए कंपनी अभी अगर हम देखें तो लोग भैया मार्केट में ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं और ऐसे में जो बिजनेस चैनल उसी की इन्फॉर्मेशन देते हैं, उनकी टीआरपी के साथ साथ उनकी जो एड रेवेन्यू है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आ सकते हैं आपको आने वाले दिनों में। तो TV18 Broadcast मेरे हिसाब से जब भी टूटेगा खरीदारी के मौके हैं। चालीस रुपए के आसपास शेयर ट्रेड करा है, पैंतीस से नीचे मिले तब तो भैया मौका छोड़ना नहीं चाहिए। लेकिन अभी भी चाहो तो थोड़ी सी क्वांटिटी, अगर पाँच सौ खरीदना तो सौ खरीदारी कर सकते हो, सौ शेयर की। बाद में वेट करोगे पाँच पैंतीस से नीचे जाने का, अगर वहाँ पे जाता है तो खरीदारी करके चल सकते हो। इसके अलावा एक और है नेटवर्क 18, और ये भी बढ़िया शेयर है, फिफ्टी फोर रुपीज़ का शेयर है, लेकिन ये वो शेयर है जो आपको चूहे बिल्ली का खेल खेलता है आपके साथ। जब भी इस लेवल पे पहुंचा है इसने वापस से गिरावट ही दी है। तो फिफ्टी फोर रुपीज़ पर खरीदारी करने की सलाह यहाँ पर नहीं है, लेकिन पचास रुपये से नीचे ये टूटेगा तब आप डेफिनेटली वहाँ पर थोड़ी सी बाइंग करके चल सकते हो। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और TV18 Broadcast के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.